Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। आप सभी लोगों के लिए NTA के द्वारा जो है विश्व भारती नॉन टीचिंग के लिए रिक्रूटमेंट आई हुई है। आप सभी लोग जितने लोग इसमें इच्छुक हो वो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके जो है सिलेबस भी जारी किए गए हैं, इससे के संबंध में पूरा notice भी आ चुका है। सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पर भी आप देख सकते हैं और इसकी मेन ऑफिशियल साइट पर भी जाएंगे तो आपको सारी चीज़ें यहाँ देखने को मिलेंगी। यहाँ से पहले हम मेन इंपॉर्टेंट डेट को देखते हैं, फिर आपको इसके सिलेबस को भी मैं बता देती हूँ कि क्या चीज़ आनी है। देखिए, सबसे पहले ये जो फॉर्म स्टार्ट है ये सत्रह से स्टार्ट है, मतलब अभी से आप फॉर्म को भर सकते हैं। और इसकी जो लास्ट डेट रहने वाली है आपकी आ, मई में दिया गया है कि मई जो है इसकी लास्ट डेट है, सोलह मई तक रहेगा। और इसमें कई तरीके के पोस्ट हैं, ग्रुप सी है, ग्रुप बी और ग्रुप ए, कई पोस्ट हैं। और इसमें फ़ी जो रखी हुई है आप देख सकते हैं। ग्रुप सी में यदि आप फॉर्म भरेंगे तो जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस की नौ सौ रुपये फ़ी है, जबकि एस सी एस टी की दो सौ पचास रुपये। ऑल कैटेगरी अगर फीमेल कैंडिडेट है तो उनकी कोई भी फ़ीस नहीं लगेगी। और जो दिव्यांगजन है उनकी भी कोई फ़ीस नहीं है। इसी प्रकार से ग्रुप बी को देखेंगे तो ग्रुप बी में जो फ़ीस रखी गई है, जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस की बारह सौ रुपये फ़ीस है, एस सी एस टी की तीन सौ रुपये है। फीमेल कैंडिडेट को और पीएच कैंडिडेट को कहीं पर भी कोई भी फ़ी पेमेंट नहीं करनी है। और उसी प्रकार से ग्रुप ए में देखेंगे सोलह सौ रुपये फ़ीस है। ग्रुप ए में भी दो लेवल रखे हैं, दो लेवल फोर्टीन की अगर जो जॉब है उसमें आपकी दो हज़ार रुपये फ़ीस रखी गई है और एस सी एस टी की पाँच सौ, ऑल कैटेगरी फीमेल के लिए कोई फ़ीस नहीं रखी गई है। ये तो रही मेन जानकारी। अब हम यहाँ पे एज को देख लेंगे तो हर पोस्ट के अकॉर्डिंग एज है, जैसे किसी में ट्वेंटी टू ईयर मैक्सिमम है जैसे ग्रुप सी में, फिर ग्रुप बी में दिया है ट्वेंटी फाइव, फिर ग्रुप ए के लिए फोर्टी है, इसी प्रकार से है। लेकिन ध्यान रहे कि ये जो कैटेगरी वाइज छूटें मिलती हैं S C S T O B C E W S जो भी चीज़ें, ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। ठीक है, अब आइए हम देखते हैं पोस्ट को। देखिए, टोटल पोस्ट की बात करें, ये है सात सौ नौ पोस्ट है, टोटल non teaching post है। और इसकी खास बात ये भी है, जितने लोगों ने भी यूनिवर्सिटी से रिलेटेड फॉर्म भरते होंगे, जैसे आपने अगर जे एन यू का फॉर्म भरा होगा जिसके एग्ज़ाम अभी हैं ही, और ये सब एग्ज़ाम जो है सबके सिलेबस सेम है। चूँकि NTA के द्वारा ये भी एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जा रहा है तो इसका भी लगभग सिलेबस सेम है। मैं आपको अभी सिलेबस भी दिखा रही हूँ। देखिए, इसमें ग्रुप सी की लेवल टू की जॉब है, इसमें आपकी लोअर डिवीज़न क्लर्क जिसे LDC कहेंगे, और आपका जो है junior junior office assistant cum typist की पोस्ट है। इसमें 99 टोटल पद है और इसके जो क्वालिफिकेशन है आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए, मतलब सिंपल ग्रेजुएशन हो। और इसमें साफ साफ लिखा है कि इंग्लिश टाइपिंग, हिंदी नहीं पूछा है इसमें, English typing 35 word per minute आपको आनी चाहिए, ये चीज़ें हो हैं। उसी प्रकार से ग्रुप सी की लेवल वन की जो जॉब है वो मल्टीटास्किंग की है। मल्टीटास्किंग में सबसे ज़्यादा पोस्ट है 405 है, मल्टीटास्किंग में 405 पद है। इसमें योग्यता आपकी या तो आपने हाई स्कूल करी हो या आईटीआई भी पास है तो आप फॉर्म को भर सकते हैं। सिंपल, इसमें और कुछ भी आपके पास नहीं मांगा है, कंप्यूटर का कोई सर्टिफिकेट कुछ भी नहीं चाहिए आपको। या तो आपने हाई स्कूल किया हो, और देखिए और का मतलब आईटीआई है कि इन दोनों में से कोई एक हो, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपने हाई स्कूल के बाद आईटीआई भी किया हो तभी भरेंगे। ये मल्टीटास्किंग की है, लेवल वन की जॉब है। उसके बाद है ग्रुप सी की है, लेवल फोर की जॉब है। इसमें अपर डिवीज़न क्लर्क जिसको UDC कहते हैं या इसे ऑफिस असिस्टेंट भी कह सकते हैं, ये दो पदे हैं। इसमें ट्वेंटी नाइन पद है। इसमें भी आपको क्या मांगा है, बैचलर डिग्री, लेकिन इसमें क्या मांगा है, टू ईयर एक्सपीरियंस, दो साल का आपके पास अनुभव होना चाहिए। इसमें टाइपिंग आपकी मांगी है thirty five word per minute। यदि हम कॉमन फॉर्म की बात करें तो मल्टीटास्किंग में 405 और 99 जो ग्रुप सी में दिया है, इन दोनों में ही कैंडिडेट ज़्यादा अप्लाई करेंगे क्योंकि ना ही इसमें कोई एक्सपीरियंस मांगे गए हैं दोनों पद में, और इसमें जो है ग्रुप सी की भी है तो ये ठीक है इसमें पद। आगे देखते हैं। इसी प्रकार से ग्रुप बी की है आपकी, सेक्शन ऑफिसर की है, असिस्टेंट, सीनियर असिस्टेंट। अगर जितने लोगों ने भी इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का भी फॉर्म भरा होगा, जेएनयू का भी भरा होगा, इग्नू का भी आया है, मैंने आप सबको बताया था, तो ये सारे लगभग सिलेबस सेम है। यदि आपने फॉर्म भरा होगा तो आप एक पढ़ेंगे तो आपको सभी में चीज़ें काम आएंगी। और आगे आप जैसे ही बढ़ते जाएंगे ग्रुप सी ग्रुप ए की तरफ तो आपके कुछ एक्सपीरियंस सब में मांगे हुए हैं। ठीक, मेन नोटिफिकेशन को आप जाके देख भी सकते हैं। इसी प्रकार से देखिए इसमें ग्रुप ए के लेवल ट्वेल्व की जॉब है, ठीक है, जिसमें डिप्टी रजिस्ट्रार है, इसमें वन पद ही है, ठीक। इसमें पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, master degree with fifty five percent marks से होना चाहिए, ठीक, ये सारी चीज़ें हैं। और आइए अब हम इसको मेन सिलेबस को देखते हैं कि आपको सिलेबस में देना क्या है अगर आप इसको फॉर्म को फिल करते हैं तो। सिलेबस से पहले ये मेन साइट देख लीजिए, आप उसकी मेन साइट पर जाएंगे तो आपको इस तरीके का लिखा हुआ मिलेगा कि विश्व भारती रिक्रूटमेंट टेस्ट 2023, ये विश्व भारती का है ये। यहाँ पे जाएंगे आप तो डिटेल अगर आप उसका निकालना चाहें तो यहाँ से सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे ये इसका सिलेबस दिया हुआ है विश्व भारती का, ठीक है, स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन 2023। इसमें भी दो पेपर होंगे पहले आपके, और थर्ड पेपर है, कुछ में इंटरव्यू है, कुछ में स्किल टेस्ट है। जिस पद के लिए आप अप्लाई करेंगे, जैसे आपने अगर LDC का किया है, जूनियर असिस्टेंट का किया है, इन सब के जो पद होते हैं इसमें स्किल टेस्ट होता है, ठीक है। बाकी कुछ पद होंगे जैसे ग्रुप ए के पद हैं, ग्रुप बी में भी कुछ पद ऐसे हैं जिसके इंटरव्यू कंडक्ट होंगे, ठीक है। यहाँ पर सारी चीज़ें मेंशन है, आप यहाँ से देख सकते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि आपके जो होने हैं इसमें पेपर फर्स्ट एंड सेकंड, जैसा मैंने जेएनयू में आपको बताया था, देखेंगे आप इसका पैटर्न भी लगभग वैसा ही है, ठीक है। पेपर वन में क्या-क्या सब्जेक्ट है, पेपर वन जो आपको मैं अभी बता रही हूँ ये सभी को देना अनिवार्य है, मतलब इसके जो ये सब्जेक्ट है कॉमन है, ये सबको ही देने हैं, चाहे आप एक पोस्ट के हों, बी सी कुछ भी फॉर्म भरेंगे, आपको सभी लोगों को ये पेपर तो देना ही है। बात करेंगे जो पेपर टू होता है वो आपके पोस्ट के अकॉर्डिंग कुछ रखे जाते हैं प्रश्न, उसके हिसाब से होते हैं। तो जैसे आप यहाँ देखेंगे आपको जनरल अवेयरनेस मतलब आपका जीके प्लस करंट अफेयर आएगा, इसमें रीजनिंग आएगी, मैथ मैथ्स आएगी आपकी, और टेस्ट ऑफ लैंग्वेज होगा जैसे इंग्लिश और हिंदी, इस और उसके बाद कंप्यूटर अवेयरनेस। तो आप देखेंगे कि ये आपके टोटल प्रश्न होंगे डेढ़ सौ, लेकिन नंबर कितने हैं तीन सौ, तो एक प्रश्न जो है दो अंकों का है आपका। इसमें से आपको जी ए आएगा थर्टी प्रश्न आएंगे, रीजनिंग के थर्टी फाइव और मैथ के भी थर्टी फाइव आएंगे, इंग्लिश हिंदी के जो है थर्टी हैं और कंप्यूटर के ट्वेंटी, ट्वेंटी मार्क्स कंप्यूटर के हैं या फोर्टी नंबर के हैं। सब देखेंगे आपको ये कंप्लीट, चूँकि एक नंबर एक क्वेश्चन दो नंबर का है तो ये दोगुना हो ही जाना है। ठीक, ये सारी चीज़ें रही। और आपका ड्यूरेशन देख लीजिए, फर्स्ट पेपर में आपको दो घंटे का समय मिलेगा। उसके बाद से इसी सिलेबस को पूरा डिस्क्राइब किया है कि क्या-क्या इसमें पूछा जाएगा। तो जिस प्रकार से आपका जनरल अवेयरनेस होता है सारी चीज़ें इसमें वही होंगी। आपका आर्ट एंड कल्चर होगा, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, इंडियन ज्योग्राफी और इंडियन पॉलिटी, साइंस एंड जो है साइंटिफिक रिसर्च होगा, ठीक है, नेशनल मूवमेंट होंगे और आपका करंट अफेयर से जुड़े हुए मुद्दे होंगे, ये सारी चीज़ें होंगी। रीजनिंग में भी आपका वर्बल, नॉन वर्बल सभी चीज़ें आ जाएंगी। फिगर से भी संबंधित प्रश्न है, यहाँ देख लीजिएगा आप। और ये देखिए मैथ्स में भी आपको सारी चीज़ें आनी है। ग्राफ टेबल उसमें भी था आपके, इसमें भी है, मेंसुरेशन भी है। मतलब एडवांस की बात करें तो आपका to D three D mensuration से भी प्रश्न आएंगे, आपका एल सी एम है, एच सी एफ है, रेशियो है, प्रॉफिट लॉस एवरेज, ये सारे प्रश्न आएंगे। थर्टी फाइव नंबर के हैं मैथ। उसके बाद है आपका इंग्लिश हिंदी में आप देख सकते हैं वही आपके वोकैब के सेक्शन, पैसेज, ठीक है, ये सिटिंग सॉरी इसमें जो अरेंजमेंट करने को आते हैं सेंटेंसेस, इंग्लिश हो या हिंदी, ग्रामर में ये सभी आएंगे। उसी प्रकार से कंप्यूटर अवेयरनेस की बात करें तो इसमें भी आपका वही सारी चीज़ें दिया है कि फंडामेंटल कंप्यूटर का, basic application of computer, components of computer, computer hardware, computer operating system, word processing और वर्ड प्रोसेसिंग हो गया आपका internet and security and networking, इस सबसे प्रश्न आएंगे आपके। इसी प्रकार से आप देख पाएंगे अब यहाँ पर आपका पेपर सेकंड होगा, दोनों पेपर फर्स्ट हो या सेकंड दोनों एमसीक्यू फॉर्म में है, मतलब ऑब्जेक्टिव प्रश्न ही आएंगे। और उसमें जैसे डेढ़ सौ प्रश्न थे तीन सौ नंबर के, इसी प्रकार से यहाँ पे पचास प्रश्न आएंगे सौ नंबर के। टोटल फर्स्ट सेकंड को मिला दे तो चार सौ नंबर का होगा आपका। और ये पोस्ट वाइज सिलेबस रखा गया है, डेढ़ घंटे आपको मिलेंगे इसके लिए। देखिए जैसे डिप्टी रजिस्ट्रार है, असिस्टेंट रजिस्ट्रार है, सेक्शन ऑफिसर है, ठीक है, असिस्टेंट एंड सीनियर असिस्टेंट, ये सभी इतने पद, पद के लिए जैसे चार तक के जो पोस्ट हैं इनके लिए सिलेबस रखा है। सभी को पचास प्रश्न करने होते हैं, सबका सिलेबस अलग है। इन चार पोस्ट के लिए ये सिलेबस रखा गया है जो सामने आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, ठीक है। चालीस नंबर का यहाँ से तो आएगा ही आपका कि एस्टेब्लिश्ड आएगा और फाइनेंस मैटर से रिलेटेड प्रश्न होंगे और उसके बाद यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड होंगे, जैसे आपको विश्व भारती एक्ट उन्नीस सौ इक्यानवे, यूजीसी एक्ट उन्नीस सौ छप्पन क्या है, ठीक है, इस तरीके की चीज़ें होंगी, उसमें आपका आएगा। और ये सारी चीज़ें अगर इसमें से आप कुछ चीज़ें देख लेंगे, जैसे हिस्ट्री है आपकी, उसके बाद ऑर्डिनेंस क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में भी पूछी गई थी, तो इससे रिलेटेड आपको वीडियो अवेलेबल हो जाएगी। यूनिवर्सिटी, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की मेन प्लेलिस्ट है, उसमें आपको कुछ चीज़ें हैं, जैसे जो एक्ट दिया है वो आपके एग्ज़ाम जब आएंगे या कुछ आपको बीच में भी वीडियो चैनल के माध्यम से दिए जाएंगे, यदि आप चाहें तो वहाँ से पढ़ सकते हैं। उसी प्रकार से देखिए सीनियर सिस्टम एनालिस्ट की जो है, एनालिस्ट की अलग से दिया गया है ये सिलेबस, सभी को पचास प्रश्न है, ठीक है। असिस्टेंट इंजीनियर जो होंगे सिविल और इलेक्ट्रिकल उनके हैं यही। अगर आप इन जो कैंडिडेट देख रहे होंगे इस वीडियो को और जिन्होंने जेएनयू का फॉर्म भरा होगा, तो भी मैंने आज ही एक वीडियो आपको दी है, ठीक है, तो उसमें आप देखेंगे सिलेबस सब कुछ लगभग मैच करता हुआ है, ठीक। इसी प्रकार से ये सारे सिलेबस रहे। ये लाइब्रेरी अटेंडेंट का हो गया आपका, ठीक है, प्राइवेट सेक्रेटरी असिस्टेंट। अब इसमें देखिए कुछ मैंने जैसे पहले ही बताया था, कुछ ऐसे हैं जैसे अब स्टेनोग्राफर है तो उनका स्किल टेस्ट ही होता है, तो ये सारी चीज़ें उनके लिए रखी गई हैं। और टाइपिंग की बात करें तो इसमें इन्होंने पहले ही बताया था कि उनको इंग्लिश चाहिए। अब जैसे देखिए यहाँ पे हम बात करें और जो MTS के कैंडिडेट होंगे, अगर MTS का फॉर्म भर रहे होंगे कोई कैंडिडेट, उन्हें कोई भी स्किल टेस्ट से नहीं जाना है, बस उनको पेपर पहला ही देना है, first paper, only one paper. उसके बाद देखिए अपर डिवीज़न क्लर्क के लिए है या तो लोअर डिवीज़न क्लर्क, इनकी क्या होनी है, स्किल टेस्ट होगा, इनका कोई सेकंड पेपर नहीं होगा। पहला पेपर के बाद फिर स्किल टेस्ट देना है, जिसमें से क्या करना है इनको thirty five word per minute की इंग्लिश टाइपिंग करनी है, ठीक है। और ये क्वालिफाइंग नेचर है, इसमें आपको नंबर वंबर नहीं मिलेंगे कुछ भी, जो है तीन सौ नंबर के आपके टोटल पहला पेपर वही देना है आपको। उसके बाद skill test thirty five marks, sorry thirty five word per minute से अगर आपने टाइपिंग कर ली, एक्यूरेसी मेंटेन रही, तो आपको पूरे जो है उसी में से मेरिट बनेगी आपकी। और ये भी लाइब्रेरी असिस्टेंट के लिए भी यहाँ पर भी है। लाइब्रेरी असिस्टेंट की जो टाइपिंग स्पीड है वो कम है, थर्टी वर्ड पर मिनट ही है यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं। और कुछ चीज़ लोगों में जो प्रैक्टिकल्स होने हैं उनके दिए हैं, जैसे लाइब्रेरी अटेंडेंट है, ग्रुप सी लेवल वन के हैं, तो उनको क्या आएगा, ट्रेड का टेस्ट होगा, ये सारी चीज़ें हैं सेकंड में। ये सारी चीज़ें क्वालिफाइंग नेचर में हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपने देखी। और जैसे आपका फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर को मिलाकर ये दिया है लगभग कितना होना चाहिए। जैसे अगर आप जनरल और ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट हैं, चाहे वो फीमेल हो या मेल कैंडिडेट हो, सभी को फोर्टी परसेंट तो लाने ही लाने हैं फर्स्ट और सेकंड को मिलाकर। उसी प्रकार से जो है ओबीसी कैंडिडेट है thirty five, S C S T और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है उनको भी थर्टी फाइव, इतना लाना ही है पास होने के लिए। उसके बाद कैंडिडेट के ऊपर डिपेंड करेगा, मेरिट के ऊपर डिपेंड करेगा कि कितना जैसे आपका हो रहा है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं। और देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है आ, सारी चीज़ें। और इस ये जो notice आपको दिख रही है स्क्रीन पे, आप मेन साइट से ले लीजिए, नहीं मिलता है आपको टेलीग्राम लिंक है ही, आपको ज़रूरत हो तो वहाँ से देख लीजिए, अन्यथा अगर आपको मिल जाता है तो कोई भी आवश्यकता नहीं है देखने की। उम्मीद है इससे रिलेटेड सभी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। और इससे भी रिलेटेड अगर आपको अभी भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करी जाएगी कि आपकी जो भी डाउट हो उसको सॉल्व किया जाए। ठीक है, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। पढ़ाई करते रहिए। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।